Now students देखिए ये क्वेश्चन आया आपका सीबीएसई 2018-19 के सैंपल पेपर में, कह रहा है कि find the value of a for with the point for which the point P, P के कोऑर्डिनेट दिए हुए a by three comma two is the mid point of the line segment joining the point Q and R. बच्चों समझिए, देखिए एक लाइन सेगमेंट है बच्चों जो कि क्यू और आर को ज्वाइन करता है। यहाँ पे देखिए डायग्राम का थोड़ा सा हवाला लीजिए कि डायग्राम में यहाँ पे क्या चल रहा है, समझो फटाफट तभी आपको समझ में आएगा। ये वाला पॉइंट बच्चों क्यू है और ये वाला पॉइंट बच्चों आर है, ठीक। पॉइंट क्यू के कोऑर्डिनेट्स आपको दिए हुए हैं क्या, minus five comma R, minus five comma four, और इसी तरीके से आर के कोऑर्डिनेट्स आपको दिए हुए स्टूडेंट्स कितने, minus one comma zero, okay. अब बच्चों समझो ये क्यू और आर को ज्वाइन करने वाला लाइन सेगमेंट आपके सामने बना हुआ है। क्यों बनाया? क्योंकि उसने कह रहा है ना कि भैया joining the point Q and R है ना। अब इसका मिड पॉइंट कौन है, क्यू और आर का मिड पॉइंट कौन है बताओ, पी है। तो यहाँ पे आप पी को अगर बना लेंगे तो अब बताओ मिड पॉइंट फॉर्मूला से सॉल्व नहीं हो जाएगा। पॉइंट पी, पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट बच्चों दिए हुए क्या, ए बाय थ्री कॉमा टू, और आपको ए की वैल्यू निकालनी है। बस अब कुछ नहीं करना है। अब आपने पढ़ा हुआ था, ये होता था आपका क्या, X one comma Y one, और ये होता था बच्चों आपका क्या, X two comma Y two, और जो मिड पॉइंट होते थे उसको हम एक्स कॉमा वाई से दिखाते थे। अब करना कुछ नहीं बच्चों, एक्स इज इक्वल्स टू क्या होता था, मिड पॉइंट के coordinate x one plus x two by two और y is equals to y one plus y two by two. हम एग्जाम में कौन सा लगाएंगे तो जवाब है एक्स वाला, क्योंकि एक्स में क्या आता है, ए वाला टर्म आता है। सो एक्स बराबर लगा देंगे क्या, X one plus x two by two mid point formula, और एक्स की जगह आप क्या रखोगे बच्चों, एक्स की जगह रखोगे a by three, yes और नो। एक्स की वैल्यू दिख रही है आपको ए बाई थ्री, तो एक्स की जगह आपने रखा a by three is equals to x one plus x two by two. X one कितना है माइनस फाइव, एक्स टू कितना है माइनस वन है। तो ध्यान देंगे बच्चों एक्स वन की जगह हमने क्या रखा माइनस फाइव और प्लस एक्स टू कितना है चेक कर लो माइनस वन है। लेकिन ध्यान देंगे यहाँ पे देखिए प्लस है और ये एक्स टू की वैल्यू नेगेटिव है, ब्रैकेट में रखूंगा क्योंकि दो साइन एक साथ नहीं लगाते हैं, अपॉन में टू। अब यहाँ से आ जाएगा बच्चों a by three is equals to ये माइनस फाइव है और ध्यान दें प्लस माइनस क्या होता है माइनस होता है, तो minus one by two, okay. Now अब नेक्स्ट स्टेप में बच्चों देखिए ए बाय थ्री तो ऐसे ही है, चलो कोई दिक्कत है नहीं, इज इक्वल्स टू में स्टूडेंट्स माइनस फाइव माइनस वन कितना होता है माइनस सिक्स होता है, भाई माइनस माइनस प्लस साइन लगेगा माइनस का, so minus six by two होता है। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स टू वन ज़ा टू होता है और टू थ्री का कितना होता है सिक्स, सो माइनस थ्री हो गया। So a by three is equals to कितना हो गया, नीचे वन बचेगा उसको कोई मतलब नहीं है, टू वन ज़ा two, three upon one three और आगे माइनस, सो माइनस थ्री। अब ध्यान दें बच्चों ए में थ्री डिवाइड कर रहा है उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा, so a is equals to minus three, right में पहले से ही था और थ्री जाके मल्टीप्लाई करेगा, थ्री थ्री जा नाइन और माइनस ऐसे ही रहेगा ना कि ए का वैल्यू कितना आ गया माइनस नाइन आ गया। ओके कर लीजिए।